हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम दो टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे Guttation और उसके बाद Bleeding, यानी कि बिंदुस्त्राव और रसस्त्राव। इसके बाद हम इन दोनों में डिफरेंट भी पढ़ेंगे कि बिंदुस्त्राव और रसस्त्रावमेंअंतर क्या होता है। सो, चलिए देखते हैं आज का अपना topic. Once again welcome back my YouTube channel Botany Adda में आपका स्वागत है। तो देखते हैं बिंदुस्त्राव क्या होता है। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखेंगे। पौधे की पत्तियों के मार्जिन से जल की छोटी-छोटी बूंदों के रूप में जल की हानि या स्राव को बिंदुस्त्राव कहते हैं। क्या होता है, पौधों की जो लीव्स होती हैं उनका जो मार्जिन होता है उससे कभी-कभी आपने देखा होगा जल की छोटी-छोटी बूंदें टपकती हुई दिखाई देती हैं। तो उसी जल के स्राव को यानी कि छोटी-छोटी बूंदों के रूप में जल की हानि को बिंदुस्त्राव या Guttation कहते हैं। तो इस क्रिया का अध्ययन सर्वप्रथम वर्गर स्टीर नामक साइंटिस्ट ने 1887 में किया था। उन्होंने बताया था कि बिंदुस्त्राव सभी पौधों में नहीं होता है, यह केवल पौधों के 345 वंशों में होता है। वर्गर स्टीर नामक वर्गर स्टीन नामक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बताया कि यह सभी पौधों में नहीं होता है, केवल कुछ ही पौधों के वंशों में होता है। सामान्यतः शाकीय पौधों में जैसे कि गार्डन नस्टर्शियम, आलू, टमाटर, जई आदि में होता है। इस क्रिया में जल की हानि पत्तियों में उपस्थित छोटे-छोटे छिद्रों द्वारा होती है, जिन्हें जल रंध्र या वाटर स्टोमेटा कहते हैं। ठीक है, जल रंध्रों के निर्माण में मृदुतकी कोशिकाएं भाग लेती हैं। इन कोशिकाओं को एपिथेम कहते हैं। ये जो जल रंध्रों के निर्माण में मृदुतकी कोशिकाएं भाग लेती हैं उन्हें एपिथेम कहते हैं। जल रंध्र सदैव खुले रहते हैं। एपिथेम के पीछे जाइलम वाहिकाएं एवं वाहिनिकाओं खुलती है, जिसके द्वारा स्रावित जल जल रंध्रों द्वारा बाहर निकलता है। एपिथेम जो होता है उसके पीछे जाइलम वाहिकाएं होती है और जाइलम वाहिकाओं में वाहिनिकाएं खुलती हैं, जिनके द्वारा ये जो जल स्राव होता है या फिर Guttation जो होता है जल रंध्रों द्वारा बाहर निकलता है। अब है प्रायः बिंदु स्रावण की क्रिया उष्ण एवं आर्द्र जलवायु के पौधों में होती है एवं रात्रि एवं प्रातः काल में प्रायः अधिक देखने को मिलती है। उष्ण एवं आर्द्र जलवायु में पौध आर्द्र जलवायु के जो पौधे होते हैं उनमें ये Guttation की प्रोसेस होती है और रात्रि एवं प्रातः काल में प्रायः अधिक देखने को मिलती है।
जब जल का अवशोषण अधिक तथा वाष्पोत्सर्जन कम होता है, जब जाइलम वाहिकाओं में रूट प्रेशर बढ़ जाता है, जिसके कारण जल जाइलम वाहिकाओं से निकलकर जल रंध्रों द्वारा बाहर जल निकल जाता है। तो ऐसे ऐसे जल बाहर निकलता है। जब जल का अवशोषण होता है तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया कम होती है और जाइलम वाहिकाओं से जल निकलकर जल रंध्रों के द्वारा बाहर निकल जाता है। उसके बाद जल में विलेय पाए जाते हैं। जल में क्या विलेय पाए जाते हैं, जिस कारण जल के सूखने से पत्ती की सतह पर सफ़ेद धब्बे दिखाई देते हैं। अतः इस प्रक्रिया को बिंदुस्त्राव कहते हैं या Guttation कहलाती है। आप देखेंगे हम Bleeding यानी कि रसस्त्राव। रसस्त्राव क्या होता है? जब पौधे के किसी अंग के कट जाने या फट जाने से जल तथा उसमें उपस्थित अन्य पदार्थ बाहर रिसने लगते हैं तो इस प्रोसेस को Bleeding या रसस्त्राव कहते हैं। गाइस, Guttation में क्या हो रहा था कि पौधों की पत्तियों के मार्जिन से जल छोटी-छोटी बूंदों के रूप में बाहर निकल रहा था, लेकिन Bleeding में क्या हो रहा है कि जल का जब कोई भाग कट जाता है तो उसमें उपस्थित अन्य पदार्थ जो होते हैं वो बाहर रिसने लगते हैं या बाहर निकलने लगते हैं, तो उस प्रोसेस को Bleeding कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ताड़ के पौधे के तने से ताड़ी का निकलना, रबर के पौधे से रबर छिरी का निकलना। ठीक है, जो ताड़ का जो वृक्ष होता है, जब हम उसे कहीं उस वृक्ष में से उसका जो तने में कट लगा देते हैं तो उससे एक पदार्थ निकलता है जिसे ताड़ी कहते हैं, है ना। तो अब देखेंगे ये सभी उदाहरण से ज्ञात होता है कि यह क्रिया आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण होती है। अब ये दोनों टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इन दोनों टॉपिक्स में डिफरेंट देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं Transpiration और Guttation में अंतर, उसके बाद हम देखेंगे Guttation And Bleeding में अंतर। तो चलिए अब हम देखते हैं Guttation And Transpiration में अंतर, different between transpiration and guttation. Transpiration के बारे में मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बता दिया था, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दी है, आप चेक ज़रूर करें। तो Transpiration की जो प्रोसेस होती है ये दिन के समय होती है, जबकि Guttation की प्रोसेस रात्रि के समय तथा सुबह होती है। इस प्रोसेस में जल वाष्प के रूप में बाहर निकलता है। यदि आपने मेरी Transpiration वाली जो वीडियो है वो देखी होगी तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि Transpiration में जल वाष्प के रूप में बाहर निकलता है और Guttation में जल लिक्विड के रूप में बाहर निकलता है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया।
Transpiration में जल वाष्प पूर्णतः शुद्ध होता है, जबकि Guttation जल में अनेक पदार्थ मिले रहते हैं। यह रेगुलर प्रक्रिया है, ये नॉन रेगुलर प्रक्रिया है। यह क्रिया पौधों के एरियल पार्ट्स के द्वारा होती है। Transpiration की जो प्रोसेस होती है वो पौधों के एरियल पार्ट्स के द्वारा होती है, जबकि Guttation में जो होती है वो जल रंध्रों या वाटर स्टोमेटा द्वारा Guttation की प्रोसेस होती है। Transpiration जो है वो रेगुलर प्रोसेस होती है, जबकि Guttation जो होती है वो नॉन रेगुलर प्रोसेस होती है। तो ये हो गया Transpiration और Guttation में डिफरेंट। अब हम देखेंगे Bleeding And Guttation में डिफरेंट। तो देखते हैं Bleeding और Guttation में क्या-क्या अंतर होते हैं। सबसे पहला है, रस स्राव की क्रिया पौधे के किसी भाग के कट या फट जाने से जल का स्राव होता है, जबकि बिंदुस्त्राव में पौधे का कोई भाग की हानि नहीं होती है, अपितु पत्तियों के द्वारा जल बूंदों के रूप में बाहर निकलता है। सेकंड है, इस क्रिया में कभी-कभी अधिक रस का स्राव हो जाता है। देखा जाए तो लगभग पाँच से छः लीटर एक दिन में जल का स्राव हो जाता है। उसके बाद इस क्रिया में जल की मात्रा में बढ़ोतरी नहीं होती है। तीसरा है, यह क्रिया चालनी नलिकाओं में अधिक दाब उत्पन्न होने से होती है, जबकि यह क्रिया चालनी वाहिकाओं में अधिक दाब उत्पन्न होने से होती है। फोर्थ है, इस प्रोसेस में जल रंध्रों की आवश्यकता नहीं होती है। इस प्रोसेस में जल रंध्रों के द्वारा ही आ, मतलब कि ये जो प्रोसेस होती है जल रंध्रों के द्वारा ही होती है, अतः जल रंध्र महत्वपूर्ण एवं आवश्यक होते हैं। तो ये तो हो गया Guttation और Bleeding में Difference, Transpiration And Guttation में डिफरेंट, दोनों की डेफिनेशन हो गई। सो वीडियो कंप्लीट हो चुका है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। So thank you so much for watching.
Artlist.io.